स्कूटर का नाम है हीरो जूम 160। ये जो स्कूटर है ये थोड़ा सा एडीवी टाइप का Maxi Scooter है, जिसमें आपको काफी अच्छे बड़े साइज के सस्पेंशन मिलते हैं जो आपकी राइड को काफी ज्यादा कंफर्टेबल रखेंगे। ऑल्सो जो स्कूटर में स्पेस है वो भी काफी ज्यादा है। बाकी जो इसके फीचर्स है वो भी अनाउंस होना बाकी है, लेकिन देखा जाए तो आपको इसमें सिंगल एबीएस मिल सकता है, क्योंकि स्कूटर आ रहा है 160 सीसी इंजन के साथ, तो सिंगल चैनल एबीएस तो I think hero वाले इसमें डालेंगे। बाकी इसमें आपको एडजस्टेबल विंड स्क्रीन मिलती है, फुल्ली डिजिटल कंसोल है स्कूटर में, जिसमें आपको सारे फंक्शन शो हो जाएंगे और काफी बड़े साइज की सिंगल सीट है। और जो लाइट है वो सभी पार्ट्स में आपको एलईडी मिलेंगी। स्कूटर में फ्रंट में और रियर पार्ट में दोनों में ही डिस्क ब्रेक रहेंगे। और बाकी इंजन में इसमें 156 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन रहेगा, जो मैक्सिमम पावर आपको निकाल कर देगा 12 से 15 बीएचपी की। तो ये जो स्कूटर है जूम 160, ये इंडियन मार्केट में लॉन्च होने के बाद कॉम्पीट करेगा यामाहा एरोक्स से, एप्रिलिया एसएक्सआर से, ऑल्सो टीवीएस एंटॉर्क से। टीवीएस एंटॉर्क जो है वो एक Maxi Scooter तो नहीं है, बट एक अच्छा खासा स्पोर्ट्स स्कूटर है जिसने इंडियन मार्केट में मोस्टली स्कूटर मार्केट को ग्रैब कर रखा है। तो अगर हीरो वाले इसको एक अफोर्डेबल प्राइस पर लॉन्च करते हैं तो एक अच्छा खासा ड्रॉप आ जाएगा टीवीएस एंटॉर्क की सेल में। वैसे हीरो की तरफ से एक जूम 125 भी लॉन्च होने वाला है, जो एक डायरेक्ट कॉम्पिटिशन होगा टीवीएस एंटॉर्क के लिए, उसके बारे में भी हम बात करेंगे लेकिन थोड़ा सा आगे। फिलहाल हम बात करते हैं जूम 160 के लॉन्च डेट और प्राइस के बारे में। ये जो स्कूटर है ये आपको 2024 के एंड में या फिर 2025 के मार्केट में देखने को मिलेगा और लॉन्च होने पर इसका जो प्राइस है वो रखा जाएगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड से वन लाख फोर्टी थाउजेंड के एक्स शोरूम प्राइस पर। तो अगला जो स्कूटर है वो आने वाला है टीवीएस की तरफ से एंड ये थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन होने वाला है टीवीएस आई क्यूब का। तो स्कूटर का जो नाम है वो है टीवीएस आई क्यूब एच टी। ये थोड़ा सा एडवांस वर्जन होगा टीवीएस आई क्यूब का। तो इसके जो की स्पेसिफिकेशंस होने वाले हैं उसके बारे में हम बात करते हैं। तो नए वाले आई क्यूब में आपको चार्जिंग टाइम थोड़ा सा कम मिलेगा। ये स्कूटर जीरो टू एटी परसेंट सिर्फ चार घंटे छह मिनट में चार्ज हो जाएगा। जो रेंज होने वाली है स्कूटर की वो आपको मिलेगी one forty five kilometre पर चार्ज पे और स्कूटर की जो टॉप स्पीड होने वाली है वो होगी 82 किलोमीटर पर आवर की। तो नए आई क्यूब में होने वाली है फास्ट चार्जिंग, बेटर रेंज और थोड़ी सी ज्यादा पावर। बाकी इन सबके साथ साथ आपको इसमें मोबाइल फोन कनेक्टिविटी मिलेगी और आई क्यूब एच टी में आपको 7 इंचेस का टीएफटी डिस्प्ले मिलेगा, जिसमें कई सारे एडवांस फीचर आने वाले हैं, कई सारी कनेक्टिविटी आने वाली है। बाकी आपको स्कूटर के फ्रंट पार्ट में डिस्क ब्रेक मिलेगी, रियर पार्ट में ड्रम ब्रेक होगी। टायर साइज में दोनों ही पार्ट में आपको 90 बाई 90 एम के टायर मिलेंगे और डायमेंशन में इसका कर्व वेट होगा 128 केजी का। सीट हाइट आपको मिलेगी 770 एम की और 157 एम की इसमें ग्राउंड क्लियरेंस होगी। तो अगर आप आने वाले टाइम में किसी न्यू इलेक्ट्रिक स्कूटर को लेने का प्लान कर रहे हो तो आप टीवीएस आई क्यूब एच टी को जरूर कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि इसका जो लॉन्च होने पर प्राइस रखा जाएगा वो रखा जाएगा 1,25,000 के एक्स शोरूम प्राइस पर। अगला जो स्कूटर है वो यामाहा की तरफ से आने वाला है एंड स्कूटर का नाम है यामाहा नियो। ये भी एक ईवी कैटेगरी में आने वाला स्कूटर है जिसके बारे में फिलहाल में कोई भी डिटेल नहीं है। डिटेल से मेरा मतलब है प्राइस वगैरह के बारे में। बाकी अभी तक मुझे सिर्फ ये पता है कि ये जो स्कूटर है ये थोड़ा सा अफोर्डेबल कैटेगरी में आएगा, क्योंकि स्कूटर की जो रेंज है वो काफी कम है और जो डिजाइन है स्कूटर का वो भी थोड़ा सा बेसिक है, कंप्यूटर टाइप का है। इस स्कूटर में आपको दो बैटरी मिलती है, दोनों बैटरी के साथ इसकी जो रेंज है वो है 68 किलोमीटर की। बाकी बात करें इसके लॉन्च डेट की तो ये स्कूटर आपको 2025 की मार्केट में देखने को मिलेगा। तो अगला जो स्कूटर है वो अगेन एक ईवी कैटेगरी में आने वाला स्कूटर है। बेसिकली ये जो स्कूटर है ये इलेक्ट्रिक वर्जन है सुजुकी बुगमैन का। इसकी फ़िलहाल में काफ़ी टाइम से टेस्ट राइडिंग चल रही है और ये जो स्कूटर है ये आपको ट्वेंटी के थर्ड से फोर्थ क्वार्टर में लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगा। ऑल्सो जो डिज़ाइन होने वाला है स्कूटर का वो सुजुकी बुगमैन से डिट्टो कॉपी करा जाएगा। बस आपको कलर्स और ग्राफिक्स में फ़र्क देखने को मिलेगा। बाकी इस स्कूटर का प्लस पॉइंट ये होगा कि आपको इसमें कंफर्ट, फीचर्स, स्टोरेज और डिज़ाइन काफ़ी अच्छे मिलेंगे। ऑल्सो भी जो मैंने नोटिस करा है कि जो सुजुकी की बुगमैन है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा मीम बनाए जा रहे हैं। तो सुजुकी बुगमैन ईवी के साथ जो वो मीम्स है वो थोड़े से और भी एडवांस हो जाएँगे। बाकी स्कूटर में कुछ ज़्यादा खास आएगा नहीं, हो सकता है आपको इसमें टीएफटी कंसोल मिल जाए जो बाकी ईवी कैटेगरी में आने वाले स्कूटर्स में आता है। उसके अलावा स्कूटर में कोई भी चेंजेस नहीं आने वाले डिज़ाइन के मामले में, फीचर्स के मामले में एंड जो प्राइस होगा इसका वो रखा जाएगा वन लाख ट्वेंटी थाउज़ेंड से वन लाख थर्टी थाउज़ेंड के एक्चुअल प्राइस पर। तो अगला जो स्कूटर है वो है Hero Xoom one two five R. इस स्कूटर को बेसिकली टीवीएस एंटॉक के कॉम्पिटिशन में बनाया जा रहा है और जो स्कूटर का डिज़ाइन है वो भी आपको लगेगा कि थोड़ा सा इंस्पायर्ड है टीवीएस एंटॉक से। बाकी जो स्कूटर में इंडिकेटर यूज़ करे गए हैं वो आपको हेलोजन मिलने वाले हैं और आपको स्कूटर की बॉडी पे जूम की बैजिंग मिल जाएगी, वो भी थ्री वाली। और बाइक में है फुल डिजिटल कंसोल जिसमें आपको मोबाइल फ़ोन कनेक्टिविटी मिलेगी और ten by ten navigation support भी रहने वाला है स्कूटर में। तो फाइनली बात करते हैं स्कूटर के इंजन के बारे में। जूम वन टू फाइव are में आपको मिलेगा one twenty four point six CC का single cylinder air cool engine जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा 9.4 bhp की और टॉर्क होगा स्कूटर में 10.16 न्यूटन मीटर का। तो ओवरऑल मैं आपको बताऊँ तो स्कूटर का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, पावर आपको काफ़ी अच्छी मिल रही है। तो आपको क्या लगता है, क्या ये स्कूटर लॉन्च होने पर टीवीएस एंटॉक के सामने अपनी जगह बना पाएगा या नहीं, ये मुझे आप नीचे कॉमेंट करके बताना। और लॉन्च होने पर इसका प्राइस रखा जाएगा वन लाख के एक्सशोरूम प्राइस पर। तो अगला स्कूटर है जो होंडा बिगविंग की तरफ़ से लॉन्च होगा। स्कूटर का नाम है होंडा फोर्जा 350। काफ़ी टाइम से इसके लॉन्च होने का वेट करा जा रहा है एंड फ़िलहाल में इसका 2024 वर्जन लॉन्च हुआ है ग्लोबल मार्केट में, जिसमें स्कूटर में नया डिज़ाइन और नए फीचर्स आए हैं। एंड होंडा बिगविंग काफ़ी टाइम से प्लान कर रहा है इसको लॉन्च करने के इंडियन मार्केट में। तो जब ये लॉन्च होगा तो ये सीधा कॉम्पिटिशन देने वाला है बीएमडब्ल्यू के सी फोर हंड्रेड जी को। तो बात करें होंडा फोर्जा की तो आपको इसमें थ्री थर्टी सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिलता है, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है twenty nine point two BHP की सेवन थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड आरपीएम पर और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है thirty one point five newton metre का फाइव थाउज़ेंड टू फिफ्टी आरपीएम पर। फीचर्स में आपको इसमें डुअल एबीएस मिलेगा, एडजस्टेबल विंड स्क्रीन है स्कूटर में और एलसीडी कंसोल है स्कूटर में जो स्पीडोमीटर के साथ है और आपको इसमें स्मार्ट की का भी ऑप्शन मिलेगा। और सस्पेंशन में इसके फ्रंट पार्ट में है टेलीस्कोपिक फोर्क, रियर पार्ट में dual shock absorber. Tyre size में इसके फ्रंट पार्ट का टायर है one twenty by seventy mm का और इसके रियर पार्ट का टायर है one forty by seventy mm का। और डायमेंशन में इसका कर्व है वन एटी फोर केजी का, वन थ्री फाइव एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस है और इसकी सीट हाइट है सेवन एटी एम एम की और फ्यूल टैंक कैपेसिटी है इसमें इलेवन पॉइंट सेवन लीटर्स की और ये आपको ट्वेंटी फाइव से थर्टी के एमएल का माइलेज देगा सिटी राइडिंग और हाईवे राइडिंग पर। तो फाइनली बात करते हैं होंडा फोर्जा थ्री फिफ्टी के प्राइस के बारे में। ये स्कूटर आपको इंडियन टू व्हीलर मार्केट में फोर लाख से फोर लाख फिफ्टी थाउज़ेंड के प्राइस पर लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगा।
तो अगला जो स्कूटर है वो अगेन होंडा की तरफ से है और ये एक कम्यूटर सेगमेंट का स्कूटर है। स्कूटर का नाम है होंडा एक्टिवा सेवन जी। काफी टाइम से इंडियन मार्केट में एक्टिवा के सेवन जनरेशन के लॉन्च होने का वेट करा जा रहा है, जिसमें कई सारे फीचर एड ऑन होंगे और थोड़ा डिजाइन बेटर करा जाएगा, कलर ऑप्शन आपको मिलेंगे और थोड़ी बहुत ग्राफिटी भी आएगी स्कूटर में। तो ये जो सेवन जनरेशन है इसके लॉन्च होने पर एक्सपेक्टेड प्राइस रखा जाएगा एटी थाउजेंड से नाइन्टी थाउजेंड के प्राइस पर और इसमें दो से तीन वर्जन आएंगे जिसमें डुअल टोन कलर आपको मिलेगा, एबीएस आ सकता है स्कूटर में। हालांकि इसके चांसेस काफी कम है, लेकिन still we can expect single channel ABS from Honda. अगर होंडा ऐसा करती है कि वो इसमें सिंगल एबीएस देती है तो एक्टिवा की जो सेल है ना वो और भी ज्यादा बढ़ने वाली है। बाकी आपको क्या लगता है क्या इसमें एबीएस आना चाहिए या नहीं, ये आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना। बाकी नए स्कूटर में आपको इसके फ्रंट पार्ट में टेलीस्कोपिक फोर्क मिलेंगे जो थोड़े से बड़े होंगे और स्कूटर के रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्सॉर्बर का यूज किया जाएगा। और स्कूटर में आपको फुली डिजिटल कंसोल मिलेगा जिसमें मोबाइल फोन कनेक्टिविटी भी होगी और फ्रंट पार्ट में आपको इसमें डिस्प्ले का ऑप्शन भी मिलेगा जो फिलहाल में अभी स्कूटर में नहीं है। बाकी जो इंजन होने वाला एक्टिवा सेवन जनरेशन में वो आपको सेम मिलेगा जो फिलहाल में सिक्स जनरेशन में यूज करा जा रहा है। सेम इसमें one zero nine point five one CC का इंजन होगा जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा seven point seven nine BHP की और टॉर्क होगा स्कूटर में eight point eight four newton metre का। और स्कूटर की पीवीसी क्वालिटी को भी थोड़ा सा बेटर करा जाएगा, काफी कंप्लेंट्स थी सिक्स जनरेशन एक्टिवा में तो उसको बेटर करा जाएगा एक्टिवा के सेवन जनरेशन में। और ये जो एक्टिवा का सेवन जनरेशन है ये आपको 2024 के थर्ड क्वार्टर में इंडियन मार्केट में लॉन्च होते हुए देखने को मिल जाएगा। तो आने वाले टाइम में आपके लिए ये भी एक बेटर ऑप्शन बन सकता है, आप इसको कंसिडर कर सकते हो। बाकी ये थी आज की वीडियो इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च होने वाले स्कूटर्स के बारे में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और मुझे नीचे कमेंट करके बताना मत भूलना कि आप में से कितने लोग हैं जो इनके लॉन्च होने का वेट कर रहे हैं और आने वाले टाइम में इनको परचेज करने वाले हैं। बाकी अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लो आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए, और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो बस यार दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाकी कल दोबारा से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।